अगर आप अभी तक मेरे चनल को सब्सक्राइब ने किया तो इसे सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ ही जाथ बेल आइकोन की दबा लिजिए ताकि आप देख सकेंगे मेरे बायग्राफिस के वीडियो सबसे पहले भारत के सांदर कोरियोग्राफर रेमो डिसोजा जिनका असी नाम रमिज गोपी है जो एक डिरेक्टर भी है वो हिंदी सिनेमा में अपनी बेहतरिन कोरियोग्राफी और फिल्म फाल्तु और ABCD के लिए जानने जाते हैं एमो डिसोजा का जन्म 2 एप्रिल 1972 को कनाटका के बेंगलोर में हुआ था उनके पिता का नाम गोपी नायर है जो की एक नभी अफिसर थे उनकी मा का नाम माधुयमा था जो की एक गुरूणी थी उनके एक बड़े भाई गणेश गोपी है और तीन छोटी बेहने है पिता की नोकरी नभी में होने के कारण उनने भारत के कई हिसो में अपनी पढ़ाई करनी पड़ी उन्होंने अपनी सेकेंडरी की पढ़ाई गुजराट के जामनगर से संपन्न की है वो अपने स्कूली दिनों में एक बहद अच्छे अथलिट थे और उन्होंने उस दोरान कई आव एमोडिशोजाने कभी भी डैंस की कोई ट्रेनिंग नहीं लिये थे। उन्होंने डैंस की सिख्या माइकल जाक्षन के वीडियोस को देखकर ग्रहन किये थे। वो बचपन से ही माइकल के डैंस मूवस को देखकर उसमें अपने स्टेप्स खूत कोरियोग्राप करके सिख्ते पेसे की तंगी के चलते उन्होंने अपनी डैंस क्लास सुपर ब्रेट्स खुली और लोगों को डैंस सिखाने लगे। शुरुवती दोर में उनको इस ख्यत्रा में बहुत संगस कना पड़ा। एक बार तो उनके पास पेसे की इतनी तंगी आ गई थी कि उन्हें अपनी दो राते बीना कुछ खाए पिये स्टेशन पर गुजरानी पड़ी। लेकिन कहते हैं ना हर काली रात के बाद एक नई सुबह होती है। कुछ ऐसे ही उनके साथ ही हुआ। उसी दोर अन एक डैंस कमपोडिशन आय जित हुआ। जिसमें उनकी टीम ने जीत कर वहां बाजी मार ली और लोगों को उनका हुनर भी दिखाए दिया। इसके बाद उनकी किस्मा चमक उठी। उन्हें बतर डैंसर और अभिनता बनने के पहला मोका अमीर खान और उर्मिला मन तोड कर स्टार फिल्म रंगिला से मिले थे। इस फिल्म में उनके डैंस को अलग चको ने भी नो गे। एक साल बाद उन्होंने खूद एक स्टेंत प्रोजेक्ट की सोची और उन्होंने अभिनप सीना के निदेशन में सोनु निगम का अलबम डिवाना कोरियोग्रफ किये थे जो उस दोरन काफी हिट हुआ था। उसके बाद उन्होंने कई और बड़े निदेशकों के सा वीडियो एलबम में काम किया। उनके केरियर का टर्निंग पॉइंट फिल्म कांटे का आइटम सौंग इस समंदर रहा जो उन दिनों में बहुत हिट रहा था। इसके बाद कई हिट फिल्मों के गानों को कोरियोग्राफ करके उनका केरियर और उनकी प्रसीद्धा लगाता बढ़ती चली गई। उसके बाद उन्होंने निद्देशन की दुनिया में अपनी किस्मत आजमाने की सोची और फिल्म फाल्तो का निद्देशन किया। इस फिल्म में लीड जैकी भग्णानी नजर आई थे। फिल्म ने बॉक्स अफिस पर औसद बैपर किया था। लेकि एबिसीडी के निद्देशन की थी। इस फिल्म ने बॉक्स अफिस पर काफी अच्छा डैपर किया। और साथ ही अलोचकों ने उनकी फिल्म की बेहत सराना की थी। साल 2015 में उन्होंने अपनी दूसरी फिल्म एबिसीडी का सिक्वेल लेकर आई। इस फिल्म में बरुन ध स्रदा कपूर रभुदेबा मुख्य भुमिका में नजर आए। रेमोडी सोजा एक कोरियोग्राफर के साथ साथ एक जज़ भी है। उन्होंने अपने टीवी केरियर की सुर्वाद जी टीवी के डैन्स बेस्ट रियालिटी सो डैन्स इंडेट डैन्स से की थी। इसके डैन्स प्लस में सुपर ज़ज्व की भुमिका आदा कर रहे है। रोमियोडी सोजा काई पूरसकार जीते है। उसमें से यह जवानी है दिवानी 2013 में गीत 22 दिल के लिए सर्वस्रेश्ट कोरियोग्राफर के लिए स्क्रीन आवर्ट्स और इस गाने के लिए 2014 में सिने पूरसकार, आइफ़ पूरसकार और गील्ड आवर्ट्स बक्तम इस दिल और बलम पिछकारी 2014 के लिए सर्वस्रेश्ट कोरियोग्राफर के लिए रेनल्ड स्टार गील्ड पूरसकार फिल्म ABCD2 2015 के लिए सर्बस्रेश्ट कोरियोग्राफर के लिए स्टार डास्ट आवर्ड्स और 2016 में स्क्रीन आवर्ड्स फिल्म बाजी राव मस्तानी 2016 में सर्बस्रेश्ट कोरियोग्राफी के लिए स्टार गिल्ड आवर्ड्स बाजीराव मस्तानी 2016 में गीत दिवानी मस्तानी के लिए सर्बस्रेश्ट कोरियोग्राफी के लिए 63 वर रष्ट्रिय फिल्म पूरसकार जालक दिखला जा 2013 के लिए सर्बस्रेश्ट बेस्ट फिक्षन जाज के लिए गोल्डन पेटल आवार्ड डैंस प्लस के लिए पूरुस 2016 पसंदित नवा सदस्य स्टार परिवार आवार्ड्स मेरे वीडियो को लाइक एंसर जरूर करिये और आप अगर इसे बाइग्राफिस देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्स्राइब करिये और बेल आइकन को दपने मत भूले क्योंकि मैं हर अपते आपके लिए इसे वीडियो लाँगा